प्रेंट्स रादे रादे आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है और आई होप आप सब बिल्कुल ठीक होंगे मुझे पुरी उमीद है तो अभी देखिए साम नहीं कहा जाएगा साथ बज रहा है साम से जादा हो गया है और आप हमें लग रहा ना कुछ- छोग ने रहा है कि आप लोग तो फैमिली हो मैं फैमिली में नायके पहन के रहती हूं तो आप लोग भी तो फैमिली हो तो आप के सामने क्यूंग मैं मतलब मतलब अलग से गारराए। जैसे घर में रहती हूं मैंने सोचा कि मैं आप लोग के साथ ऐसे ही ब्लॉग सेयर करूंगी जो भी जैसे भी मतलब जो भी मैंने पहना है जैसे मैं हूं तो बच्ची अभी यहाँ पर पढ़ रहे थे रुपेश और छवी यहाँ देखिए और मैं उन्हें पढ़ाने के बाद यहाँ पर आप लोग से बाते कर रहे हूं क्योंकि मैं आप लोग से बाते करूं ही ना देखिए चमी को उसका पूरा फोकस मेरे पर रहता है अपनी पढ़ाई पर नहीं रहता है तो इसलिए मैंने इन लोग को पढ़ाने के बाद ब्लॉग हखती रहती हैश है और अभी मैं आज मैं जा रही हूं बनाने और अभी तक मुझे नहीं लग रहा है कि जब से मैंने मैं जब से मैं यूटूब पर आई हूं तो यह श्रय किया है तो इसलिए मैं रही तो आज इसी पोजीशन में ही आप लोग के साथ एसपी सेयर करूँगी, तो आज मैं बनाने जा रही हूं, क्या कहते हैं, उसे गोईठा कहते हैं, हमारे तरफ तो फारा बोला जाता है, हमारे तरफ दूसरी तरह से बनता है, वो छोटा-छोटा बनता है, और जोसे रुई की इरिया में बनता है, इसे धार्दनगर के वो सेयर करूँगी आप लोग से, तो अच्छा तो दूनों तरफ का लगता है, चाहे यहां का हो, चाहे मतलब मायके का हो, और यह है कि यहां का जो बनता है, वो आटे से गिहों के आटे से, मायके की तरफ जो बनता है, वो चावल क जल्दी यहां पर मिलता नहीं है दिपावली के सब्समें मीलेगा आपको पर इसी जन में नहीं मिलेगा और मैं अपना खुद का पिस्वाना भी नहीं चाह रही हूं क्योंकि पिस्वाओंगी तो दस किलो पाँच किलो ऐसे पिस्वाओंगी और वो खराब हो जाएगा जल्दी बारिस का समय है इसलिए मैं पिस्वा नहीं रही हूँ अगर एक किलो दो किलो पीशते न भीया लोग तो मैं पिस्वा देती यहां देखिए रुपेश की देखिए लचमी का बैग है बेट तो उसने क्लीन कर दिया है और किचन दिखाती हूं किचन में देखिए रुपेश अभी चाय पिया है न तो यह देखिए यह डबा उपर से दाने का लेकर की यहां छोड़ दिया है और अभी मैं आप लोग को दिखाती हूं कि यह सिर्फ दरदरा ही पीच लूँगी इसे और तो यह देखिए फ्रेंड्स यह मसाले में पीच लूँगी इसे भी यह लहसुन की कलिया है इसे मैंने छील लिया है यह एक चमच गोल मरिच है एक चमच जीरा है साबूत जीरा और भुना हुआ जीरा नहीं है यह और यह हरी मिर तीखा कम लोग खाते हैं तो आप तीखा मिर्च है उसकी क्वांटिटी कम कर सकते हैं और गोल मरिच की था आप जितना चाहे उतना रख सकते हैं तो अभी मैं इसका भी पेश्ट बना लूंगी और चने डाल का भी मैं दरदरा पेश्ट तेयार कर लेती हूं यह देखी फ्रेंड्स मैंने इसमें जु अशताइमे लिए तो ये मिक्सर जार बहुत बढ़ा है अब दूंग के एक अचंछे शाच और ये दर्दरा पेश्ट तयार करना है अब मैं पीश लेती हूं तो अब ये पीस लीया है और ये देखिए मैंने इसे ऐसे कुछ दर्दरे टाइब का पीशा है ये देखिए ग्राइंड इसको नहीं किया है ये दिखिए दर्द्रा है इसी तरीकी से पीस लेना है और अब मैं इसमें ना मसाले एड़ करूंगी मसाले तो मैंने पीस कर येट कर दिये थे और अभी सिर्फ मैं नमक और हल्दी डालके इसे अच्छी तरीकी से मिक्स कर दूँगी नमक और हल्दी को फिर ये देखे फ्रेंड्स फारा बनाने के लिए मैंने एक लोई लिया और उसे जैसे पूरी हम बेलते हैं ना उस तरीके से मैंने बेल दिया है और अब मैं बैटर को लूँगी आप जितना लेना चाहते हो जितना मतलब आपके पूरी के अंदर आ जाए और कुछ इस तरीके से हमें अंदर दबा दबा के बैटर को इसको पैक कर देना है ये देखिए फ्रेंड्स ने इस तरीके से पैक किया है और इसे पूरी अच्छी तरीके से पैक करना है ये देखिए कि ये ऐसा नहों कि फारा जो है वो पानी में जाते ही खुल जाए तो पैकिंग इसकी बहुत ध्यान से मतलब करनी होती है और हम गुजिया बनाते हैं सेम उसी तरीके से इसे बनाना है तो तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि किसी भी हाउस वाइब को गुजिया बनाने नहीं आता होगा तो देखिए फ्रेंड्स ये मैंने इस साचे से बनाया है जिसे उस तरीके से नहीं आए वो इस तरीके से बना ले दोन कब हो जाता है पता ही नहीं चलता है और गर्मी बहुत जादा थी तो हम लोग साथ मिलके ही बना रहे थे और रुपेस जो है ना वो रिकॉर्डिंग कर रहा था क्योंकि मेरा ट्राइपोड जो है वो तूट गया है तो इस समय रुपेस की द्यूटी है वीडियो सूट करने की और यह देखे फ्रेंट्स मैंने सारे फारे को बना लिया है और यहाँ पर मैंने पानी पहले से ही छोड़ दिया था कडाई में उबलने के लिए तो अच्छा खासा पानी जो है वो खॉल गया है अब इसमें एक एक फारा करके डाल दूँगी इसमें साउधानी से की फारा जो है वो इधर उदर से फटेना मैं चेक भी कर रही हूं और डाल भी रही हूं तो यह देखे फ्रेंट्स सारा फारा जो है गया पानी के अंदर और पूरी कराई जो है ना वो भर गई थी तो यह बहुत अच्छा लगता है फ्रेंट्स आप इसे ट्राई करिएगा बहुत ह चलिए और फिर मैं इसे कवर करके लिए और मुझे नहीं पता कि कहां कहां पर यह बनता है जो कि आपके आपके हां ऐसे बनाया जाता है कि चावल का बनता है दूसरे स्टाईल से तो मैं भी उसे ठाई जरूर करूंगी और फ्रेंट्स मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज उसे लाइक कर दिया करिए आप लोग लाइक नहीं करते हो और आपका एक लाइक ना हमें बहुत ही मतलब मैं क्या बता हूँ आप लोग से कि हम कहां पहुंच जाते हैं अगर एक लाइक बढ़ता है तो तो प्लीज एक लाइक जरूर किया करिए मेरे चैनल क को सब्सक्राइब कर दीजिए वेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जो भी न्यू वीडियो बनाओ ना उसके नॉटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो अभी मैंने उस फारे को रखा है बॉयल होने के लिए वही 15-20 मिनेट तक उसे बॉयल करूंगी और हां बस 15-20 मिनेट में वह पक जाएगा और इस तरीके से ना मैं फॉर्स टाइम बना रही हूं मैंने कभी ऐसा बनाया नहीं था पर चावल का आटा नहीं मिल रहा था ना तो इसलिए मुझे इस तरीके से बनाना पड़ा तो फ्रेंड्स आप लोग मुझे फूल सपोर्ट करिए एक मुझे तो फ्रेंड्स यो मैंने छन्ने का बैकर त्यार किया था था तो ऊसी का थोड़ा समय न नने पकॉर्ड़ा बना लिया था मतल्दों से मैंने इस टीमई किया था फ्राई नी की हूँ और चबी को यह अच्छा रहा खुद भी खा रही है मुझे भी खिला रही है आप फ्रेंड्स लोगों नहीं खिलाओगी आओ दे नहीं दिये लीजे फ्रेंड्स आप भी खा लीजी और कुछ इस तरीके से बारी के तरीके से यह बनता है तो ये भी बहुत तेश्टी बनता, आप इसे ट्राइ करिए, आप चाहिए तो इसे फ्राइ करके खाईए या ऐसे स्टीमी खाईए, नुफसान ने करता है, और बहुत मौस लगता है, तो फ्रेंड्स मैं अभी आप रुक्से मिलती हूँ, मैं थोड़ा चेक कर लो कि फारा आ तो अभी देखे फ्रेंड्स मैं ने चेक किया, तो फारा भी पका नहीं है, और इसे कुछ इस तरीके से चला रही हूँ, बेलन की सहायता से, अगर मैं पल्टे से चलाती ना, तो फारा जो है फट जाता कहीं ना कहीं, पल्टे के कोने से लगके, तो इसलिए मैं इसे बेलन स चला रही है, और अभी दस नट हो गया है, फारा जो है वो बन गया है, तो इसे मैं निकाल लूँगी और रग दूँगी इसे ठंडा होने के लिए, जब ये ठंडा हो जाएगा, तब मैं इसे कट करके फ्राई करूँगी, और ये दिके फ्रेंड्स, अब मैंने कट कर दिया है, और कुछ खड़े छोड़ दिये थे, वो चबी खायेगी, बोल रही थी मुझे कट वाला मदी जी मम्मी, तो मैंने तेल कडाई में डाल दिया है, राई दाल दिया है, और सारे फारे डाल के इसे मैं फ्राई कर लेती हूँ, तो फ्रेंड्स, चबी ना बोल रही थी कि मम में आप गुजिया बना रही हो, तो यह गुजिया नहीं फारा है, और अभी जो है फारा फ्राई हो गया, मैंने एक दूसरे बरतन में उसे निकाल लिया है, और ये मैं लगा दे रही हूँ, आप लोग के लिए, आईए और आप लोग भी हमारे साथ खाईए, और इस कुम से.